हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे सूजी का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। तो एक बाउल ले लेंगे और उसमें एक कप सूजी डाल लेंगे, आधा कप हम दही डाल रहे हैं और आधा कप पानी डाल लेते हैं। उसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो पानी हम एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके ही डालेंगे, जैसे करके, और मिक्स कर लेंगे अच्छे से, अच्छे से फेंट के, ताकि दही और सूजी और पानी जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ऐसे ही फेंट के कुछ सेकंड के लिए, और ये आप देखिए तो अच्छे से मिक्स कर दिया है। दस मिनट के लिए इसे ढक के रख देते हैं, ये अच्छे से फूल जाएगी सूजी जो है। उससे पहले हम क्या करेंगे, जब तक सूजी बनती है तब तक हम पैन ले लेंगे और पैन में दो चम्मच तेल डाल लेंगे। तेल को थोड़ा गर्म होने देंगे, थोड़ा सा जीरा डाल लेंगे, थोड़ी सी हींग डाल लेंगे, दो हरी मिर्ची डाल लेंगे और इसको हल्का सा भून लेंगे। गैस को लो पे रखेंगे और इसको बिल्कुल हल्का सा थोड़ा सा भून लेते हैं। तो ये हल्का सा भून गया है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे ये एक कटा हुआ प्याज है, तो हमने छोटे-छोटे पीस में काट लिया था इसे, तो इसे डाल देंगे और इसे भी हल्का सा भून लेंगे। तो लो फ्लेम पे ही हम इसे भूनेंगे। तो ऐसे करके, और ज़्यादा नहीं भूनेंगे, बिल्कुल थोड़ा कुछ सेकंड के लिए भूनेंगे। उसके बाद हम एक गाजर को बारीक हमने काट लिया था, ग्रेट नहीं किया है, काट के लिया है, तो इसे गाजर को भी इसके साथ ही डाल देंगे। और उसके बाद एक शिमला मिर्च को बारीक कट करके और इसे भी डाल देंगे। गैस को मीडियम पे कर लेंगे और इसे हल्का सा भून लेंगे। ज़्यादा हमें इसे सब्जी को पकाना नहीं है, तो हल्की वैसी रहनी चाहिए, थोड़ी कच्ची कच्ची ही रहनी चाहिए सब्जियां। एक टमाटर को भी हमने छोटे-छोटे पीस में कट कर लिया था, उसे भी डाल देंगे। ऐसे भी कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। उसके बाद इसमें थोड़ी मसाले डाल लेंगे, तो थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल लेंगे, थोड़ा लाल मिर्ची पाउडर डाल लेंगे। तो मसाले आप जो भी खाते हैं वो आप डाल सकते हैं। थोड़ा गरम मसाला, नमक डाल लेंगे, तो नमक आप स्वाद के अनुसार ही डालेगा। उसके बाद इसे मसालों को भी मिक्स कर लेते हैं और हल्का सा कुछ सेकंड के लिए इसे भून लेंगे मसालों के साथ। तो ऐसे करके तो ये अच्छे से भून लिए हमने, थोड़ा सा दो मिनट के करीब हमने इन्हें भुना है, ज़्यादा पकाया नहीं है। तो, तो आधी सब्जी को हम निकाल लेंगे और आधी इसी में रहने देंगे। इसमें हम एक आलू डाल लेंगे। आलू उबला हुआ है ये, तो हमने मैश कर लिया था इसको, तो इस आलू को इसमें डाल देंगे। उसके बाद अच्छे से ये सब्जियों में आलू को भी मिक्स कर लेंगे, अच्छे से भून लेंगे।
ऐसे करके और मिक्स करते करते ये अच्छे से भुन जाएँगे। तो ऐसे ही एक एक डेढ़ मिनट तक इसे भून लिया है हमने। उसके बाद क्या करेंगे, थोड़ी हरी धनिया की पत्तियाँ डाल देंगे, इन्हें भी मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम गैस को बंद कर लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख लेते हैं। तो इधर हमने एक प्लेट ली है, प्लेट में इसे ठंडा होने के लिए रख लेते हैं। तो ये इसे साइड में रख लेंगे और जो हमने बैटर बनाया था सूजी का उसे ले लेते हैं। तो सूजी आप देखिए बिल्कुल एकदम से फूल गई है, तो पानी भी काफ़ी कम हो गया है। तो थोड़ा सा हम इसमें पानी और डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। तो ये अच्छे से फेंट के हमने मिक्स कर लिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, कुछ चीज़ें इसमें और ऐड कर लेंगे। तो नमक डाल लेंगे थोड़ा, तो नमक थोड़ा ही डालेंगे। उसके बाद थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल लेंगे, थोड़ा धनिया की पत्तियाँ डाल लेंगे और जो सब्जियाँ हमने निकाल के रखी थी फ्राई की हुई, उसको हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से फेंट के अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें सूजी के बैटर में। तो ऐसे करके और ये हमने मिक्स कर दिया है। थोड़ा सा हम मीठा सोडा इसमें डाल रहे हैं, खाने वाला जो सोडा होता है वही हम डाल रहे हैं। उसको अच्छे से फेंट लेंगे ताकि ये अच्छे से हमारा जो नाश्ता है वो अच्छा फूला फूला बने, इसलिए एक चुटकी डालिएगा, ज़्यादा नहीं डालना है। उसके बाद इसे साइड में रख लेते हैं और कटोरियाँ ले लेंगे। तो चार कटोरियाँ हमने ली हैं। थोड़ा थोड़ा तेल इसमें डाल देंगे, दो दो बूंद ऐसे करके, और इसे अच्छे से पूरे पे फैला लेंगे। तो ऐसे करके, ताकि जो नाश्ता है वो इसमें कटोरियों में चिपके ना, तो इसलिए इसे पूरे पे लगा लेंगे। और उसके बाद ये बैटर इसमें थोड़ा थोड़ा डाल देंगे। तो ऐसे ही थोड़ा थोड़ा ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। तो दो चम्मच और थोड़ा सा और हम डाल रहे हैं, छोटा चम्मच है ये। तो ऐसे ही चारों कटोरियों में हमने डाल दिया है। तो ये गैस पे हमने एक कढ़ाई में पानी रख दिया है, उसके ऊपर स्टैंड रखा है और छन्नी रखी है। तो उसके ऊपर इन कटोरियों को रख देंगे ऐसे करके, और चारों कटोरियों को रख देंगे और इसे ढक लेंगे थोड़ी देर के लिए, दो से तीन मिनट के लिए। तो ये आप देखिए अच्छे से फूल गया है। उसके बाद क्या करेंगे कि जो हमने स्टफिंग बनाई थी उसको ऐसे टिक्की सी बना के और इसमें लगा लेंगे। तो ऐसे करके रख लेंगे।
तो चारों में ऐसे ही रख लेंगे। तो ये हमने चारों में लगा लिए। उसके बाद जो बैटर बचा हुआ है उससे हम ये ऊपर से लगा लेंगे ऐसे करके और पूरे आलू को कवर कर लेंगे। ज़्यादा मोटा नहीं लगाएंगे, ज़्यादा ऊपर तक नहीं भरेंगे। तो इसे अच्छे से कवर कर लेंगे जो आलू हमने रखा हुआ है। तो ऐसे ही हम चारों कटोरियों पे थोड़ा थोड़ा डाल के और इसे 10 से 12 मिनट के लिए अच्छी भाप दे देंगे। तो ये आप देखिए 10 से 12 मिनट हो गए हैं, गैस को बंद कर देंगे और इसे हमने ठंडा होने के लिए रख लेंगे। तो हमने इसे 3-4 मिनट ठंडा होने के लिए रख लिया था। उसके बाद क्या करेंगे, चाकू से इसे ऐसे करके और कट कर लेंगे। इसको साइड साइड से थोड़ा छुड़ा छुड़ा लेंगे साइड से। उसके बाद एक प्लेट ले लेंगे और प्लेट में इसे निकाल लेते हैं। तो ये आप देखिए एकदम से निकल गया है। तो ये देखिए आप कितना स्पॉन्जी सा बना है और बहुत ही टेस्टी लग रहा है देखने में ही। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और कमेंट में हमें ज़रूर बताना कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। Thank you.